हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका नए वीडियो में। इस वीडियो में हम एलसीडी को Raspberry Pi के साथ इंटरफेस करेंगे। एलसीडी एक डिस्प्ले डिवाइस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो आपको दिख रही है वो डिवाइस है एलसीडी। एलसीडी के अंदर अलग-अलग पिन्स होती है, टोटल 16 पिन्स होती है। उसमें से कुछ पिन्स को हम Raspberry Pi के साथ इंटरफेस करेंगे और उसके बाद हम एक प्रोग्राम लिखेंगे जिसके थ्रू हम एलसीडी को डिफरेंट कमांड लिखेंगे और उसके बाद हम मैसेज डिस्प्ले करवाएंगे। सो एलसीडी एक डिस्प्ले डिवाइस है, इसका मतलब है आप कुछ भी इस पर डिस्प्ले करवा सकते हैं। ओके, इसके बहुत सारे एप्लीकेशन है, बहुत सारे यूज़ है। आपके प्रोजेक्ट में आपको कुछ भी डिस्प्ले करवाना है, आपको कुछ you know password लेना है यूज़र से, तो यूज़र क्या एंटर कर रहा है अगर आपको उसको दिखाना है, अगर आपका कोई टेम्परेचर सेंसर है, को टेम्परेचर करंट लेके आपको दिखाना है, राइट। सो ये सब कुछ पॉसिबल है यूजिंग एलसीडी, क्योंकि आप अगर आप सेपरेट प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो हर जगह तो आप अपना पूरा कंप्यूटर रख नहीं सकते जिसके जिससे आप कुछ डिस्प्ले करवाए, ठीक है। अगर आपका Raspberry Pi एकदम अलग से स्टैंड अलोन रखा हुआ है तो आप डिस्प्ले कहाँ से लाओगे, ठीक है। तो ऐसे छोटे प्रोजेक्ट आप बनाना चाहते हो, मिनी प्रोजेक्ट एम्बेडेड सिस्टम के, तो उसके लिए ये सबसे बेस्ट डिवाइस है जिस जिसके ऊपर आप ऐसी कुछ क्वांटिटीज़ डिस्प्ले करवा सकते हैं। तो एलसीडी का फुल फॉर्म है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। इसको 16 क्रॉस टू एलसीडी भी बोलते हैं। हालांकि ऐसी बहुत सारी एलसीडीज़ अवेलेबल है, ग्राफिकल एलसीडी आपने देखी होगी, आपके फ़ोन में भी एलसीडी होती है, ठीक है। बट ये काफ़ी सिंपल एलसीडी है, 16 क्रॉस टू। 16 क्रॉस टू का मतलब क्या है कि इसके अंदर दो लाइन है, ठीक है। आप देख सकते हैं ऊपर वाली लाइन और नीचे वाली लाइन, और हर एक लाइन के अंदर आप 16 कैरेक्टर को डिस्प्ले करवा सकते हैं। इसी के इस इसी कारण इसको 16 क्रॉस टू एलसीडी बोलते हैं। So total 32 character at a time आप इस पर डिस्प्ले करवा सकते हो। हालांकि आप इसमें बहुत सारी चीज़ें और भी कर सकते हो, जैसे कि अगर आपका मैसेज थोड़ा ज़्यादा लंबा है तो आप उसको थोड़ा थोड़ा करके डिस्प्ले करवाइए, ठीक है। Thank you, welcome, फिर 2 सेकंड 3 सेकंड के डिले के बाद आप और कुछ नया डिस्प्ले करवाइए। आप मूविंग मैसेज भी डाल सकते हैं, जो आपको ये दिख रहा है this is two cross sixteen, तो वो हर एक सेकंड पे ये लेफ्ट शिफ्ट होता रहेगा और यहाँ से नई चीज़ आएगी। ये सब पॉसिबल है, ठीक है। इसका सप्लाई वोल्ट होता है 5 वोल्ट, ठीक है। इसको 5 वोल्ट देना पड़ता है ऑपरेशन के लिए, और बाकी सारी पिन हम Raspberry Pi के साथ कनेक्ट करके Raspberry Pi के थ्रू ही इसको प्रोग्राम करेंगे, राइट।
अभी ये आपको एलसीडी की पिन्स दिख रही है, ठीक है। हालांकि इसमें 16 पिन होती है, बट मैंने इसमें मेन मेन पिन रखी हुई है जो भी है वो, ठीक है। ये एक्चुअली फर्स्ट जो तीन पिन है वो वोल्टेज, ग्राउंड और कॉन्ट्रास्ट एडजस्टमेंट के लिए दिखाई हुई है। इसको हम यूज़ नहीं करेंगे प्रोग्रामिंग में, ठीक है। इसके साथ तो आपको सिंपल वीएसएस और वीडीडी कनेक्ट कर देना है, ग्राउंड और सप्लाई जो भी है वो, ठीक है। हमारा मेन फोकस इस पिन पे रहेगा, इन सारी पिनों पे। यहाँ पे देख सकते हैं आप कि D zero, D one, D two, D three, D four, D five, D six इतनी पिन्स है, ठीक है। और आर एस, आर डब्ल्यू और इनेबल ये तीन पिन और है, ठीक है। अभी देखिए, एक मिनट में इसको इरेज कर देता हूँ, ओके। तो अभी आप ये याद रखिए कि ये पिन है, ये डेटा पिन है, और ये पिन है, ये कंट्रोल पिन है, और इन्हीं ग्यारह पिन को यूज़ करके हम प्रोग्राम लिखेंगे, ठीक है। अगर मुझे यहाँ पे कुछ भी डिस्प्ले करवाना है तो मैं इन्हीं ग्यारह पिन को यूज़ करके करवाऊँगा, ठीक है। मुझे अगर यहाँ पे एक्स वाई जेड डिस्प्ले करना है तो प्रोग्रामिंग मैं Raspberry Pi के थ्रू करूँगा। ये सारी पिन्स मेरी Raspberry Pi बोर्ड के साथ कनेक्ट होगी और मैं इन्हीं ग्यारह पिन को ध्यान में रख के प्रोग्राम लिखूंगा, ठीक है। अभी प्रोग्राम में क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ। R S pin, R W और इनेबल ये कंट्रोल पिन है, तो सबसे पहले इसका देख लेते हैं। आर एस पिन क्या करती है, आर डब्ल्यू क्या करती है और इनेबल क्या करती है, ठीक है। और इसके साथ साथ D zero to D seven ये हमारी डेटा पिन बोलते हैं इसको, ठीक है। अभी देखो इसका एल्गोरिदम क्या होगा, इसमें कुछ लिखना है। एल्गोरिदम मतलब कि स्टेप, आप सिंपल समझो स्टेप्स क्या होंगे। तो इनिशियली मुझे इसके ऊपर कुछ कमांड राइट करके इसको कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। कॉन्फ़िगरेशन का मतलब क्या है कि मुझे मैसेज कहाँ से चाहिए, ठीक है। मुझे मैसेज फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको एक हार्डवेयर का पिक्चर दिख रहा होगा, ठीक है। अगर मुझे यहाँ से मैसेज स्टार्ट करना है एक्स वाई जेड और मुझे दूसरा मैसेज यहाँ पे चाहिए ए बी सी, ठीक है, तो ये पॉसिबल है, ठीक है। मैंने फर्स्ट लाइन में वन टू थ्री फोर छोड़ के फाइव फिफ्थ पोजीशन से मैसेज स्टार्ट किया और यहाँ पे मैंने इतनी सारी पोजीशन छोड़ के यहाँ से मैसेज स्टार्ट किया। तो ये मैं कैसे कर सकता हूँ, राइट। तो इसके लिए एलसीडी के कुछ कमांड्स होते हैं, ठीक है। आप अलग अलग कमांड दीजिए और आप अब जो भी आपको चाहिए उस हिसाब से आप डिस्प्ले ले सकते हैं। तो जो मैं एल्गोरिदम की बात कर रहा था उसमें फर्स्ट आपको क्या करना है, फर्स्ट आपको अलग-अलग कमांड देने हैं, ठीक है। अलग-अलग कमांड दे के आपको एलसीडी को कॉन्फ़िगर कर देना है। एक बार आपने कमांड दे के इसको कॉन्फ़िगर कर दिया, उसके बाद आपको इसमें डेटा देने हैं, ठीक है। अभी कमांड और डेटा का मतलब क्या है, जैसे कि एक कमांड होता है ज़ीरो वन, अगर मैं zero one as a command दूंगा तो एलसीडी पे जो भी लिखा हुआ होगा प्रीवियसली वो सब क्लियर हो जाएगा। इसको क्लियर कमांड बोलते हैं, ठीक है। क्लियर हो जाएगा मतलब क्लियर द डिस्प्ले. और डेटा मतलब क्या है कि अगर मुझे यहाँ पे कैपिटल ए डिस्प्ले करना है तो मुझे ए की आस्की वैल्यू जो भी है, ठीक है, एक्स वाई, वो मुझे एज अ डेटा देनी पड़ेगी। बट कमांड और डेटा के लिए हमारी पिन तो कॉमन है D zero to D seven, तो उसको कैसे पता चलेगा कि यही कमांड है? नॉर्मली कमांड प्री डिफाइन है, फिक्स है, ठीक है, लेकिन उसको पता कैसे चलेगा कि ये कमांड है और डेटा, ये कैसे डिफ्रेंशिएट करेगा? क्योंकि एलसीडी को तो पता, अंदर तो पता नहीं है ना कि भाई ये डेटा की बात कर रहा है, ये कमांड की बात कर रहा है, ठीक है। तो उसके लिए ये तीन कंट्रोल पिन है। तो फर्स्ट आर डब्ल्यू, तो आर डब्ल्यू का मतलब क्या है, रीड एंड राइट। अगर आर ज़ीरो है तो वो राइट ऑपरेशन होगा, R one R R W one है तो वो रीड ऑपरेशन होगा। एनीवे हम एलसीडी में से कुछ रीड नहीं करना चाहते, हम खाली राइट ही करना चाहते हैं। हमारे ये पूरे एक्सपेरिमेंट या पूरे वीडियो बनाने का एम यही है कि हमको कुछ डिस्प्ले करवाना है। तो थ्रू आउट हम आर डब्ल्यू को ज़ीरो ही रखेंगे क्योंकि मैं राइट ही करवाऊंगा, मुझे कुछ रीड नहीं करना है। और इसीलिए आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे भी ये दिखाया है कि आर डब्ल्यू है वो ग्राउंड किया हुआ है। तो एक कंट्रोल पिन तो हो गई ख़त्म, ठीक है। आर डब्ल्यू थ्रू आउट ज़ीरो ही रहेगा, मतलब मैं जो भी करना चाहता हूँ मैं खाली राइट ऑपरेशन ही करना चाहता हूँ, मैं कुछ भी रीड नहीं करना चाहता। अभी दो पिन रही, R S and enable. R S अगर ज़ीरो है तो आप जो भी डी ज़ीरो से डी सेवन पे लिखोगे वो एज अ कमांड कंसीडर होगा। आर एस अगर वन है तो आप डी ज़ीरो से डी सेवन पे जो भी लिखोगे वो एज अ डेटा कंसीडर होगा, ठीक है। तो ये आर एस हो गया। एंड फाइनली ई, तो ई को एनेबल बोलते हैं। तो इनेबल में आपको एक पल्स देना है ऐसा, हाई टू लो। इसका मतलब क्या है, इसका यूज़ क्या है, जैसा मैंने अभी आपको बताया कि ज़ीरो वन एक कमांड है, ठीक है। अगर मुझे एलसीडी पर डिस्प्ले करवाना है तो मैं ज़ीरो वन को डी ज़ीरो से डी सेवन पे दूंगा। अभी कैसे दे सकते हैं डी ज़ीरो से डी सेवन पे, तो ज़ीरो वन एक हेक्साडेसिमल नंबर है, इसको आप बाइनरी में कन्वर्ट करोगे तो वो होगा zero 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 one, ठीक है, ये नंबर होगा। अभी मुझे ये नंबर देना है डी ज़ीरो से डी सेवन के ऊपर। अभी मैं दे सकता हूँ राइट, आठ पिन है मेरे, आठ बिट भी है। वैसे आपके हर एक डेटा की भी लेंथ एट बिट की ही होगी, क्योंकि आप एक कैरेक्टर डिस्प्ले करवाना चाहते हैं उसकी आस्की वैल्यू जो भी होगी हेक्साडेसिमल नंबर, उसको आप बाइनरी में कन्वर्ट करोगे तो उसकी लेंथ एट बिट की ही होगी, ठीक है। तो इसीलिए हम ये एट डेटा पिन को यूज़ करेंगे। बट अगर मैंने ज़ीरो वन लिख दिया इसके ऊपर, ठीक है, और मैंने आर एस ज़ीरो भी कर दिया, मतलब कि ये समझ गया कि जो भी है ये कमांड है मेरा, लेकिन वो तुरंत एलसीडी को क्लियर नहीं करेगा। ये कब एक्चुअली फेच होगा, ये कब एक्चुअली एलसीडी के कंट्रोलर के द्वारा रीड होगा, ये तभी रीड होगा जब इनेबल पे ये पल्स जाएगा, sorry yes high to low वाला। तो आफ्टर ईच ऑपरेशन आपको एक ऐसा पल्स इनेबल पे जनरेट करना पड़ेगा। वो मैं आपको प्रोग्रामिंग में दिखाऊंगा कि कैसे करते हैं। लेकिन आप कुछ भी करो, जैसे आपने ज़ीरो वन कमांड डाला, आर एस डब्ल्यू ज़ीरो कर दी, मतलब कि कमांड कंसिडर हुआ, और उसके बाद इनेबल पे एक पल्स डाल दो, उसके बाद नया कमांड डालो एट ज़ीरो एट ज़ीरो, मतलब कि फर्स्ट लाइन के अंदर स्टार्टिंग पोजीशन से मुझे कुछ डिस्प्ले करवाना है। फिर आप आर एस को ज़ीरो रखो और इनेबल पे एक पल्स फिर से जनरेट कर दो, मतलब कि वो कमांड भी कॉन्फ़िगर हुआ, अंदर गया, ठीक है। इस हिसाब से आप समझो। तो इनेबल पे पल्स चाहिए, आर एस डिसाइड करेगा कि आपके डी ज़ीरो से डी डी ज़ीरो से डी सेवन पे कमांड है या डेटा है, ठीक है। और कमांड और डेटा के लिए D zero to D seven common pins है, और आर डब्ल्यू है वो रीड एंड राइट ऑपरेशन के लिए है, तो हम राइट ही करना चाहते हैं तो उसको परमानेंटली ग्राउंड कर देंगे, ठीक है। उसमें कुछ ज़ीरो या वन लिखेंगे नहीं, उसको ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देंगे, मतलब कि बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो हो गया, ठीक है। और ये एलसीडी का पिन डिस्क्रिप्शन है जो मैंने अभी आपको बताया, ठीक है, पूरा पिन डिस्क्रिप्शन है फर्स्ट पिन से लेके सिक्सटीन तक। तो यहाँ पे देखिए ground, power supply plus five volt चाहिए, फिर कॉन्ट्रास्ट एडजस्टमेंट के लिए है। आर एस अगर ज़ीरो है तो कंट्रोल इनपुट होगा, आर एस वन है तो डेटा इनपुट होगा, ये मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है। आर डब्ल्यू पिन का मतलब है रीड और राइट, रीड और write operation. Enable pin after each operation, enable पे पल्स देना है। फिर डेटा पिन है, कॉमन है डेटा और कमांड दोनों के लिए, और बाकी बैकलाइट के लिए है प्लस फाइव और ग्राउंड। अभी एक और इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूँ कि एलसीडी के अंदर दो मोड होते हैं, एट बिट मोड और फोर बिट मोड। अभी डिफरेंस क्या है, यहाँ पे देखो मैंने खाली चार बिट पे ही ये केबल वायर दिखाए हुए हैं, बाकी के चार मैंने कनेक्ट ही नहीं किए हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं फोर बिट मोड। अभी आपको ये क्वेश्चन होगा कि हमारे सारे कमांड डेटा सब तो आठ बिट का है, तो ये चार पिन से कैसे हम कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि आपके जो भी कमांड है, ठीक है, मैं एक बार इसको इरेज कर देता हूँ।
आपके जो भी कमांड है, फॉर एग्जांपल आपका एक कमांड है ज़ीरो वन, मैंने अभी आपको बताया वो क्लियर डिस्प्ले के लिए, ठीक है, तो उसकी हेक्साडेसिमल वैल्यू होगी zero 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 and zero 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 one, ये कंटिन्यूस है, ठीक है, ऐसे तो आठ बिट है, जबकि मैंने यहाँ पे तो चार बिट ही कनेक्ट किए हैं। तो मैं क्या करूँगा, तो मैं आठ बिट को मास्क करके पहले लीस्ट सिग्निफिकेंट फोर बिट है उसको मास्क कर दूंगा और खाली मोस्ट सिग्निफिकेंट फोर बिट है वही चार बिट को मैं इस पे लिखूंगा, ठीक है। उसके तुरंत बाद मैं क्या करूंगा, इनेबल पल्स जो हाई टू लो करना है, उसके बाद नेक्स्ट टाइम मैं जो ये मोस्ट सिग्निफिकेंट फोर बिट है इसको मैं मास्क करूंगा और जो लीस्ट सिग्निफिकेंट फोर बिट है उसको मैं इसके ऊपर लिखूंगा। मतलब कि हमको लिखने तो आठ बिट ही है, लेकिन अभी चार चार के ग्रुप में लिखेंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, फोर बिट और एट बिट में डिफरेंस क्या हुआ कि एट बिट में आपको नंबर ऑफ पिन्स ज़्यादा चाहिए होगी, लेकिन आपका प्रोग्रामिंग सिंपल रहेगा। आप एक साथ सीधे डी जीरो से डी सेवन पे पूरा आपका कमांड लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि आठ बिट है साइज है आपकी कमांड की और डेटा की, और आठ पिन है, डायरेक्ट आप लिख सकते हो। बट चार फोर बिट मोड में क्या होगा, फोर बिट मोड में ये होगा कि आपकी नंबर ऑफ पिन्स कम हो जाएगी, लेकिन आपका प्रोग्रामिंग कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। आप जो भी लिखो आपको मास्किंग ये ऑपरेशन करने पड़ेंगे। एनीवे मैं प्रोग्रामिंग में आपको ये डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, बट बिलीव मी अगर आपके पास लिमिटेड पिन है तो फोर बिट काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि आपको बहुत ही कम कनेक्शन चाहिए होंगे, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए फोर बिट मोड में आपको चार ये और दो ये, खाली छः ही कनेक्शन चाहिए Raspberry Pi बोर्ड के साथ, और आप पूरा प्रोग्रामिंग करके यहाँ पे आप जो भी डिस्प्ले करवाना चाहो, ठीक है, यहाँ पे करवा सकते हो, वॉट एवर आपको जो भी चाहिए वो। तो ये दो मोड होते हैं, फोर बिट मोड और एट बिट मोड, ठीक है। और ये है कि कैसे आप डेटा सेंड कर सकते हो, ये फिर से रिपीट हो रहा है, तो मैंने अभी जो आपको बताया वही है कि मेक आर डब्ल्यू लो, तो इनिशियली आर डब्ल्यू पिन को ज़ीरो कर दो क्योंकि हम राइट ही करना चाहते हैं। R S zero if data byte is command, मतलब कि डेटा बाइट का मतलब क्या है कि अगर डी ज़ीरो से डी सेवन पे आप जो भी लिखो वो कमांड होगा तो आर एस ज़ीरो होनी चाहिए। And R S one if data byte is data, मतलब कि डी ज़ीरो से डी सेवन पे अगर डेटा है तो आर एस को वन कर दो, यहाँ पे आर एस को ज़ीरो करो। ये प्रोग्रामिंग में हम करेंगे, ठीक है। Then pulse E high to low, मतलब कि हर एक ऑपरेशन के बाद पल्स जनरेट करना है इनेबल पिन पे। Okay, and repeat this step to send another byte, मतलब कि अगर आपको नेक्स्ट जो भी करना है आप रिपीट करिए। तो मेन मैं फिर से आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, रिपीट कर देता हूँ कि क्या करना है। पहले आपको आर डब्ल्यू पिन को ज़ीरो करना है, आर एस को ज़ीरो करो और अलग अलग कमांड दे दो जो भी आपको चाहिए। एल सी डी क्लियर करनी है, कर्सर की पोजीशन ये रखनी है, बहुत सारे कमांड है, ठीक है। आपको जो भी रिक्वायर्ड कमांड है आप दे दो। एक बार कॉन्फ़िगरेशन हो गई, मतलब आपको जो सेटिस्फाइड सेटिस्फैक्टरी रिजल्ट चाहिए वैसा सब कॉन्फ़िगर हो गया। उसके बाद नेक्स्ट आपको क्या करना है, सिंपल आर एस को ऑन कर देना है और आपको जो भी मैसेज डिस्प्ले करवाना है वो आप सेंड करो। कैसे करोगे? अगर मुझे हेलो डिस्प्ले करवाना है तो मैं फर्स्ट एच की आस्की वैल्यू डालूंगा, फिर इनेबल पे पल्स डालूंगा, फिर ई की आस्की वैल्यू डालूंगा, इनेबल पे पल्स डालूंगा, फिर एल की डालूंगा, फिर एल की और फिर फाइनली ओ की, ठीक है। तो इस हिसाब से कैरेक्टर बाय कैरेक्टर आपको सेंड करना पड़ेगा एलसीडी पे, ठीक है। और मैं बार बार जो बोल रहा हूँ कमांड कमांड, तो क्या कमांड है, तो ये सारे कमांड है, ठीक है। इतने ही नहीं है, और भी है, लेकिन मैंने खाली एक स्क्रीनशॉट लिया है आपको एक्सप्लेन करने के लिए कि ये सारे कमांड होते हैं। अगर आपको कर्सर ऑन रखना है तो आप ये कमांड रखिए, ठीक है। कर्सर ऑन का मतलब क्या है कि आप जो जो मैसेज प्रिंट कर रहे हो ए बी सी, तो उसके साथ आपको कर्सर भी दिखेगा ऐसे करके, मतलब कर्सर की पोजीशन भी दिखेगी। अगर आपको क्लियर करनी है एलसीडी तो ये कमांड है ज़ीरो वन, मैंने बार बार इसको समझाया है, ठीक है। अगर आपको मूव मैसेज मूव करवाना है तो आपके पास ये कमांड है टेन फोर्टीन, ठीक है। शिफ्ट एंटायर डिस्प्ले लेफ्ट, इसके लिए कमांड है एटीन। तो ये सारे कमांड है। आपको सिंपल आर एस को ज़ीरो करके ये कमांड आप दोगे तो वो कॉन्फ़िगर होता जाएगा। और एक बार तीन चार कमांड आपने दे दिए जो कि आपको चाहिए, उसके बाद आप जो भी डेटा लिखोगे तो वो कमांड के हिसाब से ही वो डिस्प्ले होगा, ठीक है। तो ये हुआ एलसीडी इंटरफेसिंग का थियोरेटिकल पार्ट। नेक्स्ट वीडियो में हम इसको प्रैक्टिकली परफॉर्म करेंगे। हार्डवेयर पे मैं एलसीडी को इंटरफेस करके दिखाऊंगा Raspberry Pi बोर्ड के साथ, और मैं प्रोग्राम भी एक्सप्लेन करूंगा और हम उसको एक्चुअल में रन करेंगे। उसके बाद जो हमारे प्रीवियस वीडियोस में से एक वीडियो है कीपैड इंटरफेस का, वो और ये एलसीडी दोनों को मिला के हम एक छोटा प्रोजेक्ट बनाएंगे पासवर्ड प्रोटेक्टेड सिस्टम का, ठीक है। तो आने वाले वीडियो में हम ये सब देखेंगे। अगर आपको मेरे वीडियोस में से कुछ भी यूज़फुल इन्फॉर्मेशन मिल रही है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक करिए और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.